हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे nrk वर्सेस आईटीटी के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे तमिलनाडु प्रीमियर लीग टी ट्वेंटी का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार teams plus weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है प्लस बाई की पिक्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम की जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और इसे जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो आप किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो, अगर बात किया है यहाँ पे वेन्यू के बारे में तो सेम ग्राउंड रहेगा जिसे अभी तक लास्ट दो दिन से मैचेस हो रहे हैं। एनपीआर कॉलेज ग्राउंड डिंडीगुल में मैच रहने वाला है। बाकी वेदर जो है वो क्लाउडी है, बट यहाँ पे ध्यान रख के चलना, रेन के बहुत रेन के चांस रहेंगे बट बहुत कम है। वेरी लिटिल रेन चांस, ध्यान रख के चलना, रेन के चांस काफ़ी कम है बट रेन के चांस है, हो सकता है थोड़ी रेन देखने को मिले, एक शॉर्ट मैच हो। बाकी इन्वेस्टमेंट के बारे में अगर बात की जाए तो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, टीम कौन सी जीतेगी, दोनों टीम के इक्वल चांसेस है। फॉर्मेट है टी ट्वेंटी का, एक्सपेक्टेड स्कोर एक सौ पचास के आसपास रहेगा। बाई की पिक जो है वो आर साई किशोर और यहाँ पे विजय शंकर की बीस बीस क्वांटिटी बाई कर सकते हो। टॉस यहाँ पे जो है बॉलिंग फर्स्ट कर चाहेगी टीम, क्योंकि अभी तक इस ग्राउंड पे जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है उसमें बॉलिंग फर्स्ट करने वाली, मतलब जो टीम सेकंड बैटिंग करती है, मतलब चेस करती है वो जीती है ज़्यादा मैचेस। तो टॉस जीत के टीम पहले बॉलिंग करना चाहेगी। और अभी तक तीन मैचेस इस ग्राउंड पे हुए इस टूर्नामेंट में, उस मैचेस का भी रिजल्ट ये रहा है कि जिन्होंने बाद में बैटिंग करी है वो टीम जीती है। बाकी यहाँ पे टो, टोटल साठ मैचेस इस ग्राउंड पे खेले गए आज तक, पच्चीस बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने जीते, पैंतीस जीते सेकंड करने वाली ने, टाई अभी तक एक भी नहीं हुआ। एवरेज स्कोर डेढ़ सौ के आसपास रहेगा। हाईएस्ट स्कोर इस ग्राउंड पे दो सौ नौ है, लोएस्ट स्कोर फिफ्टी नाइन है। बिलो मतलब डेढ़ सौ के नीचे अभी तक चौबीस बार, मतलब साठ मैचेस हुए हैं यहाँ पे, तो उसमें से चौबीस बार डेढ़ सौ के नीचे स्कोर रहा है, ग्यारह बार एक सौ डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर के बीच में, और एक वन सेवेंटी वन से वन एट्टी नाइन के बीच में चौदह बार रहा, और एक सौ नब्बे के ऊपर सिर्फ नौ ही बार स्कोर रहा है।
तो एक इतना अच्छा बैटिंग पिच नहीं, ज़्यादा बड़ा स्कोर यहाँ पे देखने को मिला नहीं रेगुलरली। बाकी लास्ट तीन मैचेस अगर देखोगे तो जो अभी तक तीन मैचेस इस टूर्नामेंट में सोफार हुए हैं, जिसमें से तीनों के तीनों मैचेस चेजिंग टीम ने जीते हैं और एवरेज स्कोर जो रहा है वो 135 के आसपास रहा, 140 के ऊपर अभी तक एक भी बार नहीं बना इस सीजन में। तो बड़ा स्कोर नहीं बन रहा, तो बॉलर्स और ऑलराउंडर्स पर फोकस ज़्यादा करके चलना। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे अभी तक nrk की टीम के बारे में, तो सोफार इन्होंने दो मैच खेले, दोनों के दोनों मैच विन करे हैं। एक सौ बयासी मारे लास्ट मैच, उससे पहले एक सौ उनतीस मारे। पॉसिबल playing 11 जो है वो एस निरंजन आर है, जो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, मीडियम फास्ट बॉलर है। लास्ट सीजन पाँच मैच में 105 रन बनाए थे और छः विकेट लिए थे, बट इस सीजन एक भी मैच में बॉलिंग नहीं करी है। बट ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, क्या पता किसी मैच में टीम बॉलिंग करवा दे। मीडियम फास्ट बॉलर है, पच्चीस और पंद्रह अभी तक दो मैच में परफॉर्मेंस रही है, पर बॉलिंग करके लास्ट सीजन में छः विकेट भी लिए थे, बट इस सीजन अभी तक बॉलिंग नहीं करवाई है। तो ये ऐसा प्लेयर है जिसको ध्यान नहीं है तो अपने लिए गेम गेम चेंजर है, ग्रैंड लीग की पॉइंट पिक बन सकता है। एक कार्तिक के बारे में बात की तो कैप्टन है, राइट हैंड बैट्समैन है, ध्यान रख के चलना। आठ मैच में लास्ट सीजन दो सौ तिरानवे रन बनाए थे और I think अगर आपको याद हो आईपीएल में एक बार लास्ट बॉल पे छक्का मार के भी इसी ने जिताया था। तो बढ़िया प्लेयर है यहाँ पे अरुण कार्तिक, ध्यान रख के चलना। और आठ मैच में दो सौ नौ तिरानवे रन बनाए यहाँ पे, जीरो और बत्तीस यहाँ पे परफॉर्मेंस रही है। अच्छी इनिंग खेल सकता है, टीम में जरूर ट्राई करना। और ग्रैंड लीग की एक टीम में वाइस कैप्टन जी अजीतेश के बारे में बात किया तो लास्ट सीजन नौ मैच में एक सौ उनतीस रन बनाए थे, राइट हैंड बैट्समैन है, बट लास्ट मैच में बहुत अच्छी इनिंग खेली, पूरी टीम अकेली कुछ नहीं कर पाई थी और अकेले एक सौ बारह रन स्कोर किए, तो अच्छी बैटिंग करी लास्ट मैच में। अनएक्सपेक्टेड बोल सकते हो कि किसी को नहीं था कि ये इतना अच्छी इनिंग खेलेगा और एक सौ बारह रन मारे अकेले। यहाँ पे अजीतेश ने विकेट कीपिंग सेक्शन में दिया हुआ है, टीम में लेके जा सकते हो। आर ईश्वरन लास्ट सीजन पाँच और फिफ्टी नाइन रन और इस सीजन पहले मैच में तीन रन, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सोनू यादव आर के बारे में बात किया तो मीडियम फास्ट बॉलर है, प्लस नौ मैचेस में एक सौ सात रन बनाए, दस विकेट लिए और आरसीबी के स्क्वाड में भी था बट मौका नहीं मिला। नौ मैच में एक सौ सात रन बनाए और दस विकेट लिए यहाँ पे लास्ट सीजन और इस सीजन भी देखोगे तो अच्छी बॉलिंग करी है, बीस रन तेरह रन बैटिंग से बनाए और बॉलिंग में चार ओवर दो विकेट, तीन ओवर एक विकेट। वाइस कैप्टन आप कर सकते हो यहाँ पे सोनू यादव को। बाकी एस अरुण कुमार के बारे में बात किया तो पहले मैच में ग्यारह मारे, दूसरे में तीन और पहले मैच में एक ओवर बॉलिंग करी जहां विकेट नहीं मिला, दूसरे मैच में बॉलिंग नहीं करी, वो इंपॉर्टेंट नहीं है उतना। आर मिथुन के बारे में बात की जाए तो ग्रैंड लीग की बहुत रिस्की टीम में ट्राई कर सकते हो और पांच मैच उन्नीस रन एक विकेट लास्ट ईयर। इस ईयर तीन ओवर डाले एक मैच है जहां कोई विकेट नहीं मिला, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी एम पोएमोजी के बारे में बात की तो फास्ट बॉलर है, चार मैच में सात विकेट है लास्ट सीजन। इस सीजन ऑलरेडी दो मैच में पांच विकेट ले चुका है, बहुत अच्छा बॉलर है, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट और बैटिंग भी थोड़ी बहुत कर लेता है, लास्ट में जो छक्का भी मारा था बैटिंग में आके। एंड राजा गोपाल ने जो फर्स्ट मैच है फर्स्ट डाउन बैटिंग करने आया था, ओपनिंग मतलब थर्ड थर्ड नंबर पे बैटिंग करने आया था फर्स्ट डाउन, तो लास्ट मैच में टीम ने लास्ट तक बैटिंग ही नहीं दी, तो कंफ्यूजन है कि इस मैच में फिर से बैटिंग करने आएगा भी या नहीं आएगा। नहीं आएगा तो फिर इंपॉर्टेंट नहीं आएगा तो वो रिस्क वाली बात है लेने की। तो लास्ट सीजन भी इतना अच्छा नहीं रहा था, सात में सिर्फ छियासी रन बनाए थे, तो ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में।
एस लक्ष्य जैन के बारे में बात करें, left hand batsman, off spin bowler है, दो मैच में एक विकेट लिया है। फिलहाल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लास्ट सीजन तो नहीं खेला, फर्स्ट टाइम खेल रहा है और ये डोमेस्टिक की परफॉर्मेंस है, दो मैच में सत्ताईस रन तीन विकेट। एस मोहन प्रसाद के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे left arm orthodox spin bowler है, लास्ट सीजन सात मैच में आठ विकेट, इस सीजन दो मैच में तीन विकेट ले चुका है, तीन से चार ओवर एक्सपेक्टेड है और ऐसे पिचेस पे अच्छा कर सकता है। एस वॉरियर के बारे में अगर बात की तो फास्ट बॉलर है, नौ मैच में ग्यारह विकेट लिए थे लास्ट सीजन और आपने इसको आईपीएल में खेलते हुए देखा होगा के के आर के लिए। बाकी अभी तक दो मैच में कोई खेला पर विकेट एक भी नहीं मिला है, बट ध्यान रख के चलना, ये ऐसा प्लेयर है जो आपको ग्रैंड लीग विन कर सकता है, संदीप वॉरियर, ध्यान रख के चलना, एक्सपीरियंस प्लेयर है। बाकी डेथ ओवर से आपको यहाँ पे पंद्रह से बीस ओवर के बीच में एम पोयामोजी, एस मोहन प्रसाद और सोनू यादव बॉलिंग करते नजर आएंगे। बेंच में यहाँ पे है के मणिकंदन, लेग स्पिन बॉलर, दो मैच में छह विकेट लिए थे लास्ट सीजन। इस सीजन पहला मैच खेला जहाँ एक ओवर डाला कोई विकेट नहीं मिला, बट लास्ट सीजन सिर्फ दो मैच में छह विकेट निकाले थे। तो ये ग्रैंड लीग की रिस्की टीम में जरूर ट्राई करना अगर playing 11 में आता है तो। एल सूर्य प्रकाश आठ मैच दो सौ बत्तीस रन आया था लास्ट सीजन, बट इस सीजन मौका नहीं मिला। अच्छा बैट्समैन है, अगर खेलता तो पिक कर सकते हो। पी सुगेंद्रन के बारे में बात किया तो यहाँ पे चार मैच छब्बीस रन लास्ट सीजन, इस सीजन मौका नहीं मिला। ये दो प्लेयर्स न्यू इनका कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है। अश्विन क्रेस्ट क्यों नहीं खेल रहा मुझे समझ नहीं आता, क्योंकि बहुत अच्छा बॉलर है। सात मैच बत्तीस बत्तीस रन ग्यारह विकेट और रेगुलर तमिलनाडु का स्टेट प्लेयर है, मीडियम फास्ट बॉलर है। बाकी यहाँ पे जे रोहन आर के बारे में अगर बात किया तो दो मैच एक रन चार विकेट ये परफॉर्मेंस है। टी वीरामणि एक मैच एक विकेट। एन हरीश नौ मैच में नौ विकेट, तो इस पर भी नजर बनाए रखना एन हरीश पे। Left arm orthodox spin bowler है। एल विघ्नेश सात मैच सैंतालीस रन, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अरुण पाँच मैच दस रन चार विकेट, ये परफॉर्मेंस रही थी लास्ट सीजन। अब इंपॉर्टेंट बोलेंगे तो अपने जो बनने वाले वो रहेगा यहाँ पे आपके लिए अरुण कार्तिक, अजीतेश, यहाँ पे सोनू यादव, then यहाँ पे आओगे नीचे तो यहाँ पे परमोजी, then यहाँ पे आओगे एस मोहन प्रसाद और वॉरियर आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब आईटीडी की टीम के बारे में बात करें, इन्होंने दो मैच खेले, दोनों के दोनों हारे, बट इनकी टीम में दो बड़े नाम अवेलेबल है, एक विजय शंकर अवेलेबल है, एक यहाँ पे आर साई किशोर, तो वो जिता सकते हैं। बाकी अगर बात किया तो इनका अभी तक एक सौ बीस के नीचे स्कोर है, बैटिंग उतनी स्ट्रांग नजर नहीं आई है क्योंकि इनके अच्छे प्लेयर जो है वो अभी फॉर्म में नहीं है। तुषार रहेजा सात मैच एक सौ चौबीस रन बनाए थे लास्ट सीजन, विकेट कीपर है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, ध्यान रख के चलना, अच्छा बैट्समैन है और तैंतीस मारे पहले मैच है, दूसरे पे दो मारे, ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। बाकी Anas Chaturved right hand batsman है जिसने लास्ट सीजन आठ मैच में एक सौ अस्सी रन बनाए थे और मैंने आपको पहले भी कहा था चतुर्वेद एक ऐसा प्लेयर है जो पूरे सीजन में सिर्फ एक अच्छी इनिंग खेलता है सत्तर अस्सी रन की, तो वो शायद आज हो सकती है या फिर किसी और दिन। तो अभी तक दो मैच फ्लॉप रहा है, आठ और चार रन, तो ये ग्रैंड लीग में ट्राई करने वाला प्लेयर है। बाकी के विशाल वैद्य जो इनकी टीम का one of the best batsman है, जिसने लास्ट सीजन छह मैच एक सौ छियानवे रन बनाए थे, सोलह और सात रन अभी तक स्कोर किया, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, जरूर टीम में पिक करना है क्योंकि ऐसा प्लेयर है कभी बड़ी इनिंग खेलते हुए नजर आ सकता है।
एस राधाकृष्णन के बारे में बात किया तो लास्ट सीजन आठ मैच एक सौ चौबीस रन बनाए थे, जिसमें से एक मैच में ही अस्सी रन बनाए थे, बाकी मैच में नहीं। तो ये भी ऐसा प्लेयर है कि रेगुलर नहीं खेलता, बट जिस मैच में चलता है बड़ी इनिंग खेलता है। पहला मैच खेला, लास्ट मैच में छत्तीस रन मारे हैं। वी शंकर के बारे में बात किया, विजय शंकर आपको बताइए आईपीएल खेल चुका है, इंडिया के लिए खेल चुका है, अट्ठाईस और दो रन मारे अभी तक बैटिंग से कोई बड़ा स्कोर आई नहीं, जिस तरह की आईपीएल में फॉर्म में था वो फॉर्म देखने को मिली नहीं है। बाकी बॉलिंग से पहले मैच में चार ओवर में तीन विकेट, दूसरे मैच में दो ओवर में कोई विकेट नहीं मिला। आर विवेक फास्ट बॉलर सात मैच एक सौ सात रन पाँच विकेट छब्बीस और छः ये परफॉर्मेंस रही है। बॉलिंग क्यों नहीं करवा रहे मुझे समझ नहीं आता, क्योंकि लास्ट सीजन तो पांच विकेट लेते, बॉलिंग भी कर लेता है, बट ऐसा फिनिशर खेलता ही है, पावरफुल प्लेयर है, लंबे छक्के मारता है, बट बॉलिंग भी करवाएगा तो तब इंपॉर्टेंट बनता है टीम में लेने के लिए। बी अनिरुद्ध सीताराम सात मैच एक सौ इक्यावन रन, काफ़ी नीचे बैटिंग करने आ रहा है, इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इस सीजन दो मैच फ्लॉप रहा है पूरा, काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहा है। एस मोहम्मद अली ने लास्ट मैच में तीन ओवर में एक विकेट लिया, पांच रन मारे, तो ऑफ स्पिन बॉलर है, टीम में पिक करके जा सकते हो, लेफ्ट हैंडर के अगेंस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा। आर साई किशोर के बारे में अगर बात किया तो यहाँ पे दो मैच में दो विकेट निकाल चुका है और आपने आईपीएल में भी खेलते हुए देखा होगा इसको, और ध्यान रख के चलना, जब दो हज़ार बाईस, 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 बाईस में I think IPL जीती थी गुजरात की टीम, तो इसने काफी फाइनल भी खेला था, ये ध्यान रख के चलना ला, तो अच्छा प्लेयर है। अभी तक दो मैच में कोई विकेट नहीं मिला है और बैटिंग भी अच्छी कर लेता है। लास्ट सीजन छः मैच में एक सौ ग्यारह रन बनाए थे, ग्यारह विकेट लिए थे, तो नजर बना के रखना, गेम चेंजर रहेगा। वाइस कैप्टन कैप्टन भी साई किशोर को कर सकते हो। ऐसा जीत राम के बारे में अगर बात किया तो left arm orthodox spin bowler है, लास्ट सीजन दस मैच में दस विकेट लेता है, इस सीजन अभी दो मैच में दो विकेट ले चुका है, तीन से चार ओवर करेगा, ग्यारह रन बनाए लास्ट मैच में बैटिंग करते हुए। अगर बात किया पी भुवनेश्वर, तो यहाँ पे एक मैच में एक विकेट डोमेस्टिक में, बारह रन चार ओवर एक विकेट, ये लास्ट सीजन पहला मैच में परफॉर्मेंस थी, दूसरे मैच में ना बैटिंग है ना बॉलिंग की। जी पेरिया स्वामी जो कि बोल सकते हो कि यहाँ पे लाइक मलिंगा की तरह बॉलिंग करता है, स्लिंगी एक्शन है, बट अभी तक दोनों मैच में खेला कोई विकेट नहीं मिला। मीडियम फास्ट बॉलर है, आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। सात मैच में पांच विकेट लिए, ये गेम चेंजर पिक रहेगा। हो सकता है कि ये आज वाले मैच में दो तीन विकेट निकाल के दे, तो ग्रैंड लीग की टीम में मस्ट पिक करके चलना है। बाकी डेथ ओवर से आपको पंद्रह से बीस ओवर के बीच में जी पेरिया स्वामी, किशोर और यहाँ पे पी भुवनेश्वर बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। इवन विजय शंकर भी कर सकता है। बाकी बेंच में यहाँ पे एस गणेश है, चार मैच छियालीस रन यहाँ पे एक रन पहले मैच में, और S Manikandan leg spin bowler है, अगर बात की जाए तो ये लास्ट सीजन की परफॉर्मेंस रही है, चार मैच तीन मैच चार विकेट और इस सीजन एक मैच खेला जहाँ ये परफॉर्मेंस रही है। बाकी जी Parthasarathy off spin bowler, M Raghavan fast bowler, new players हैं। और करिप्पू स्वामी एक मैच में तीन रन ये लास्ट सीजन है। टी नाग एक मैच एक wicket last season. P Rahul Ayyappa Harish ने चार दो मैच सत्तानवे रन डोमेस्टिक की, और Vetri Vel left arm orthodox spin bowler है, ये फर्स्ट टाइम खेल रहा है। इंपॉर्टेंट बॉलर तो अपनी टीम में बन जाएगा के विशाल वैद्य, राधा कृष्ण then यहाँ पे विजय शंकर। नीचे आओगे तो यहाँ पे आप बैटिंग सेक्शन आपको एक ऑलराउंडर में से अली को ले सकते हो।
आर साई किशोर, अजीत राम, इनको टीम में पिक करके जाना। और अगर उनकी टीम पहले बॉलिंग करते हो मैं पहले स्वामी को पिक कर सकता हूँ। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की मैं आपको यहाँ पे चार से पाँच टीम दूंगा। आप सेम टीम को किसी भी ऐप पे लगा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा और आप सेम टीम के किसी भी ऐप पे जा सकते हो। बट मेरी जो इन्वेस्टमेंट रहेगी सेम Vision11 ऐप पे रहेगी। लास्ट तीन साल से खेल रहे हैं, बहुत अच्छी अर्निंग्स और विनिंग करी। आप भी इस ऐप में खेल के अच्छी खासी अर्निंग्स और विनिंग कर सकते हो। इस ऐप का लिंक जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम एज ऑलवेज रहेगा doctor D O C T O R. Refer code doctor डालोगे तो फ्री का बोनस मिल जाएगा। दूसरे हमारी fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐप पे। तो रेफर कोड का यूज़ जरूर कर लेना साइन अप करते हो जैसे आपको बताया। बाकी स्मॉल लीग की टीम मैंने जो क्रिएट करी है वो ये है। यहाँ पे मैंने ओल्ड रूल के अकॉर्डिंग जिस पे मैंने यहाँ पे लिया है कार्तिक को, अजीतेश ने लास्ट मैच सेंचुरी करी इसलिए मैं लेके जा रहा हूँ। रहेजा को आप ले सकते हो, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग तो कैचिंग स्टंपिंग के भी पॉइंट मिल जाएंगे। बाकी इसके अलावा अगर आप देखोगे तो सूर्य प्रकाश को मौका नहीं मिला अभी तक। के विशाल वैद्य को लिया, राजगोपाल ने पहले मैच में फर्स्ट डाउन बैटिंग करी, दूसरे मैच में बैटिंग ही नहीं आई, तो इसलिए कंफ्यूजन है कि टीम ऊपर भेजेगी या नहीं भेजेगी, इसलिए ड्रॉप। ऐसे में लिए ऑलराउंडर के पॉइंट ऑफ व्यू से खेल रहा है, बैटिंग प्लस बॉलिंग करके देखा, इसलिए मैं पिक कर रहा हूँ। और आप एस राधा किशन के जा रहा हूँ। बाकी चतुर्वेद ओपन करेगा तो चतुर्वेद आप ले सकते हो, बट मैं थोड़ा ग्रैंड लीग के ज़्यादा रिकमेंड करूंगा। बाकी इस आर सोनू यादव को लिया, विजय शंकर को लिया, अश्विन क्राइस्ट को खिला नहीं रहा, समझ नहीं आ रहा क्यों नहीं खिलाया। बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे एस निरंजन के बारे में बात की जाए तो अगर बॉलिंग करते तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट सीजन छः विकेट लेते हैं पाँच मैच है, प्लस बैटिंग से बैट्समैन भी अच्छा है, तो अगर बॉलिंग करता मैं जरूर पिक करके चलता। बाकी यार विवेक से भी बॉलिंग नहीं करवा रहे, तो ये दो प्लेयर ऐसे हैं जिनसे अगर बॉलिंग करवाए तो कंप्लीट ऑलराउंडर है। बाकी अगर आओगे तो यहाँ पे पी भुवनेश्वर को ग्रैंड लीग में नहीं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। पहले मैच में बॉलिंग की, दूसरे में नहीं की। बाकी यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे मैंने लिया है आर साई किशोर के एस मोहन प्रसाद को, संदीप वॉरियर ग्रैंड लीग के पिक बन सकता है। और अगर बात की जाए तो नीचे आते हैं यहाँ पे एम पोएमोजी और यहाँ पे एस अजीत राम, तो इनके साथ जा रहा हूँ। बाकी आप चाहो तो अजीत अजीतेश के साथ तो सेफ ऑप्शन रहेगा, या रहेजा को ले सकते हो। ग्यारह प्लेयर, ये दस प्लेयर मेरे कंफर्म है और ग्यारह प्लेयर आपके साथ यहाँ पे निरंजन को लो या फिर विवेक को लो या फिर आप लो यहाँ पे चतुर्वेद को लो, तो ग्यारह ऑप्शन आपके साथ आपके पास डिपेंड करते हैं, या फिर संदीप वॉरियर के साथ जाओ। तो फिलहाल टेम्परेरी टीम मैं ये बना रहा हूँ। कैप्टन जो मेरा रहेगा वो है मेरा यहाँ पे विजय शंकर, वाइस कैप्टन जो है मेरा मन में यहाँ पे साई किशोर को करने का मन कर रहा है। बाकी यहाँ वाइस कैप्टन के पास दो ऑप्शन है, साई किशोर और आर सोनू यादव। और अगर और देखोगे तो और ऑप्शन आपके पास जो है पोएमोजी है, और इसके अलावा अरुण कार्तिक अच्छा ऑप्शन बन सकता है वाइस कैप्टन का, तो ये लिमिटेड ऑप्शन है। तो फिलहाल टेम्परेरी टीम ये है ओल्ड रूल के अकॉर्डिंग। न्यू रूल के अकॉर्डिंग टीम बनेगी वो भी मेरी बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम है, कुछ भी चेंज मैंने किया नहीं है। बाकी ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहेगी वो ये है, ये ग्रैंड लीग की टीम टू हो जाएगी, ये ग्रैंड लीग की टीम थ्री हो जाएगी, ये ग्रैंड लीग की टीम फोर हो जाएगी, ये टीम फाइव रहेगी। बाकी जो फाइनल टीम होगी वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन इसको ज्वाइन कर लेना। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जैसे बताया तो मिलता है फाइनल टीम का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय।